रेफ्रीजरेटर का दर्वाजा रेफ्रीजरेटर की नस्दीक आकर चच से बंद हो जाता है इसी तरह अलमारी का दर्वाजा भी अलमारी की नस्दीक आते ही इस तरह बंद हो जाता है जैसे किसी चीज में उसे अपनी और खीच लिया हो बैग में लगी चटकनी चट से बैग की सतह से चिपक जाती है कि सारी प्रत्रिया कैसे होती है इन सब के पीछे का जवाब है चुम्बक इन सभी वस्तुहों में चुम्बक लगी होती है जो दूसरी सतेय पर लगी धातू ये चुम्बक को अपनी और आकरशित करती है और छट से दर्वाजा ये ब्याग बंध हो जाता है चुम्बक को हम बच्पन से देखते आ रहे हैं लेकिन चुम्बक क्या होती है? वे कुछ धातू को अपनी और आकरशित करती है और कुछ को नहीं ऐसा क्यू होता है? चुम्बक से जुड़े ऐसे ही सवालों की जवाब हम आज की वीडियो में जानेंगे चुम्बक आम तोर पर लोहे धातू की ऑक्साइड होती है जो की आइरन, कोबैल्ट और निकल जैसे कुछ धातू को अपनी और आकरशित करती है चुम्बक के दो पूल या ध्रूफ होते हैं उत्तरी और दक्षिनी मोटे तोर पर तीन धर्या की चुम्बक हम देखते हैं बार चुम्बक, होर्शू चुम्बक और रिंग चुम्बक बार या छट चुम्बक एक बार के आकार की होती है जिसका एक सिरा उत्तरी और दूसरा दक्षिनी दुरूफ के लाता है होर्शो remove कि गोडी की नाल के आकार की होती है इसलिए होर्शो कलाती है इसी प्रकार रिंग चुम्बक का आकार अंगूठी जैसा होता है येदि दो चड़ चुम्बक ली जाए तो ये देखा जाता है कि एक का उत्री द्रुप दूसरे की दक्षनी दुरुफ को अपनी और आकरशित करता है और दोनों की समान दुरुफ एक दूसरे को प्रतिकरशित हम जानते हैं कि चुम्बक लोहे को आकरशित करती है और लकडी को नहीं इन आकर्शन और पतिकर्शन को देखकर ये कहना उचित होगा कि चुम्बक के आसपास कुछ तो हो रहा है जिसे हमारी आखे देख नहीं पा रही इसे समझने के लिए एक एक एक्टिविटी करते हैं इस एक्टिविटी को करने के लिए हमें एक चर्चुम्बक लोहे का चूरा एक सफेज शीट चाहिए होगी चर्चुम्बक को शीट के बीच में रखे और उसके उपर धीरे धीरे लोहे का चूरा डाले फिर धीरे धीरे शीट पर थपकी मारे थपकी मारने की प्रक्रिया को दो-तिन बार करे यदि हम चूरी को ध्यान से देखे तो हम एक पैटर्ण बंदा नजर आएगा ये वही पैटर्ण है जिसे हमारी आखे नहीं देख पा रही थी ये पैटर्ण चूम्बक द्वारा लोहे की चूरे पर लगाए गए बल को दरशाता है जिस शेतर में ये बल लग रहा है उस शेतर को चूम्बक ये शेतर या अंग्रेजी में मैंनेटिक फील्ड यहते हैं जिन रेखाओं पर चूरा दिखाई दे रहा है उन रेखाओं को चूम्बक ये शेतर रेखाए या मैंनेटिक फील्ड लाइन्स कहा जाता है यदि लोहे की चूरे को ध्यान से देखा जाए तो एक जगा हमें बहुत ज़्यादा इकटा चूरा दिखेगा और कही थूड़ा कम ये इकटा चूरा चूम्बक ये शेतर की ताकत ये प्रबलता को दिखाता है साथी रेखाओ के दिशा भी परिबार्टी के मताबिक उत्तर से दक्षिन की और ली जाती है चूम्बक के अंदर यही दिशा दक्षिन से उत्तर की तरफ होती है तो आज हमने इनसानी आउख्वा से ना दिखने वाले चूम्बक की शेतर के पारे में जाना और साथ ही शेतर रिखाओ को भी समझा और मुझे यकीन है कि आगली बार आप जब भी किसी भी धातु को चुम्बक से आकशित होते वे देखेंगे तब चुम्बक के शेतर को ध्यान में रखेंगे और जिने इस छिपे रहस्य के बारे में नहीं पता उन्हें भी बताएंगे